कलर्स के शो Naagin 6 के साथ अब जल्द ही एक और नया नकारात्मक किरदार जुड़ने वाला है। तो चलिए जानते हैं शो में कौन सी Actress Entry ले रही हैं और उनका किरदार कैसा होगा। जैसे कि हमने आपको हाल ही में बताया था कि शो में एक्ट्रेस साक्षी परिहार की एंट्री हो रही है, जो कि इसमें तीबा के किरदार में दिखाई देंगी और वो अनमोल की फ्रेंड होने वाली है। इनके ही साथ शो में एंट्री हो रही है एक्ट्रेस कविता बनर्जी की और कविता बनर्जी इस शो में मयूरी के किरदार में दिखाई देंगी। मयूरी का किरदार शो में एक नेगेटिव किरदार होने वाला है और काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि ये शो में इच्छाधारी मोरनी के किरदार में दिखाई दें। जैसे कि हम इससे पहले भी पिछले सीजन्स में मयूरी को देख चुके हैं। सीज़न वन में मयूरी का रोल मधुरा नायक ने निभाया था, तो वहीं सीज़न फाइव में स्वरदा ठिगाले मयूरी के किरदार में दिखाई दी, जो कि नेगेटिव रोल में आती हैं और नागिनों के लिए समस्याएं खड़ी करती हैं। तो अब यह देखने वाली बात होगी कि क्या ये नई मयूरी भी एक इच्छाधारी मोरनी होगी या फिर एक नॉर्मल रोल में ही नजर आएंगी। ज़्यादातर चांसेस हैं कि ये शो में इच्छाधारी मोरनी के ही किरदार में दिखाई दें, लेकिन इनकी एंट्री से शो में हमको काफ़ी नए ट्विस्ट देखने को मिलेंगे। तो आप शो में एक्ट्रेस कविता बनर्जी यानी कि मयूरी की एंट्री को लेकर कितने एक्साइटेड हैं, हमें बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में। इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।